बहुत कम लोगों को कलपना होगी कि इससे आने वाले दिनों में कितनी बड़ी सेवा होने वाली है हमारे देश में जब भी कैंसर की चर्चा होती है तो मुंबई के टाटा रिसर्ट इस्टिटूट तरब जान जाता है भारत सरकार के द्वारा योगदान से वह इस्टिटूट चलती है और उसमें जो लोग आते हैं मरीज आते हैं अधिक तम मरीज उत्तर भारत से आते हैं उत्तर प्रदेश से आते हैं उसमें भी पूर्वी उत्तर प्रदेश से आते हैं और हम जानते हैं मुंबई में इस प्रकार से यहां का गरीब येटी जाओं कर वेटी जाएगा क्या करेगा और उसी में से विचार आया कि क्योंने हम इस पूरे खेट्र के लिए हो जिसकाल आप जारखड़ और बिहार के लोगों को भी मिल सकता है कि उसी तरका एक आंतर राष्टियत तरका कैंसर रिसन इंस्टिटूट बनाएं जिससे यहां के मरीजों को सेवा उफ्लब करें रिसर्च का भी काम हो और भारत सरकार इसकी देखभाल करें ताकि टाटा इंस्टिटूट जैसा चलता है उसी लेवल का एक इंट्रनेश्टन लेवल का यह इंस्टिटूट बनाएं आज उसका सलान्यास अभी हो तभी तरीब अभी अंदाज है 600 क्रोश प्याद यह हो सकता है उसको हमारे देश में 600 से हजार होने में देनी लगती है लेकिन लागत के कारण कभी काम रुकेगा नहीं मैं मैं पनारस हिंदी उनिवर्सिटी का भी आभारी हों को उन्हाने इस काम के लिए दर से कड़ भुनी आवन्पिश करने के लिए सहमती जताई पे बहुत बड़ा सेवा करता है इससे होगा करता है